Bank of Maharashtra public sector का बैंक है। बैंक की टू टू फाइव जीरो से ज़्यादा ब्रांचेस ऑल ओवर इंडिया के अंदर है। साथ ही किसी भी public sector bank के कंपेरेटिवली महाराष्ट्र के अंदर इस बैंक की सबसे ज़्यादा ब्रांचेस हैं। तो आज के इस वीडियो में हम एनालाइज करेंगे बैंक ऑफ महाराष्ट्र के शेयर को, साथ ही इसके हम प्रॉफिट एंड लॉस और बैलेंस शीट को भी एनालाइज करेंगे और जानेंगे कि इस शेयर के अंदर क्या पोटेंशियल है, क्या है इसका शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म target, किस लेवल तक हमें इसमें एंट्री करनी चाहिए और कहाँ तक हमें इसमें वेट करना चाहिए, क्या है इसका शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म target और किस लेवल पर हमें इसमें स्टॉप लॉस बुक कर लेना चाहिए। तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक, जहां हम आज एनालाइज करेंगे बैंक ऑफ महाराष्ट्र के शेयर को। बैंक ऑफ महाराष्ट्र के चार्ट को अगर हम ध्यान से देखें तो हमें इसके अंदर क्लियरली एक ब्रेकआउट आता दिखाई देता है। शेयर का प्राइस काफ़ी तेज़ी से बढ़ता हुआ ऊपर की ओर जा रहा है और पिछले कुछ समय से शेयर का प्राइस ने अपने 58 के लो को नहीं ब्रेक किया है। मैं यहाँ पे आपको एक लाइन ड्रॉ कर दिखाता हूँ तो हम देखेंगे कि शेयर ने 58 के लो को ड्रॉ को ब्रेकआउट नहीं किया है और शेयर उससे ऊपर ही ट्रेड करता दिखाई दे रहा है और शेयर के अंदर काफ़ी पोटेंशियल में दिखाई देती हैं। कुछ इस तरह का ही ब्रेकआउट हमने पंजाब नेशनल बैंक के अंदर भी देखा था, जहां पर शेयर का प्राइस फोर्टी रुपीज़ से बढ़ता हुआ बहुत तेज़ी से सौ रुपये से क्रॉस कर गया था और वो एक सौ पच्चीस रुपये पर ट्रेड कर रहा है। कुछ कुछ वैसा ही ब्रेकआउट हमें महाराष्ट्र बैंक ऑफ महाराष्ट्र के अंदर आता हुआ दिखाई देता है। तो इस लेवल पे हमें एंट्री कर लेनी चाहिए और मुझे लगता है कि आने वाले समय में इस शेयर के अंदर काफ़ी पोटेंशियल है और शेयर बहुत तेज़ी से आगे बढ़ेगा। हाँ, मैं नीचे आपको दिखाऊंगा कि जो शेयर है उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा वॉल्यूम्स हैं, वॉल्यूम बहुत तेज़ी से बढ़ी हुई हैं और शेयर के अंदर क्लियरली हम देख रहे हैं कि इसके अंदर जो ट्रेंड है वो अप ट्रेंड बना बनता हुआ दिखाई दे रहा है। साथ ही यहाँ पे अगर मैं आपको आरएसआई दिखाऊंगा तो आरएसआई के अंदर भी क्लियरली एक ब्रेकआउट आता हुआ दिखाई दे रहा है। शेयर का प्राइस के अंदर बहुत पोटेंशियल है कि उसके अंदर बहुत बड़े चांसेस हैं कि वो शेयर काफ़ी तेज़ी से ऊपर की ओर जाएगा। PSU bank, bank of Maharashtra, NSE और बीएसई दोनों ही स्टॉक एक्सचेंज के अंदर ट्रेड होता है। मार्केट कैप्चरिंग है 44,110.05 करोड़ की। शेयर का प्राइस लगभग तेईस रुपये से बढ़ता हुआ सेवेंटी रुपीज़ के अपने हाई पर पहुंचा था और अभी जो शेयर है वो अपने सिक्सटी टू रुपीज़ के लेवल पर ट्रेड करता हुआ दिखाई देता है। वॉल्यूम शेयर के अंदर बहुत ज़्यादा होती हैं, हम यहाँ से क्लियरली देख सकते हैं। कंपनी के रिपोर्ट कार्ड को भी एक नज़र में देखेंगे तो हम देखेंगे कि जो पी रेशो है 15.31 है, यानी कि पी रेशो बहुत अच्छा है। यहाँ पर अर्निंग पर शेयर है 3.87 की, सेल है 5171.45 की, फेस वैल्यू है टेन रुपीज़ की और लास्ट डिविडेंड कंपनी ने अपने शेयर पर दिया था थर्टीन परसेंट का अपनी फेस वैल्यू के ऊपर। यहाँ अगर मैं कंपनी के एक साल के चार्ट को देखता हूँ तो शेयर का प्राइस यहाँ पर हम देख रहे हैं कि अपने लो से बढ़ता हुआ बहुत तेज़ी से साथ ऊपर गया था और ये शेयर अपने हाई पर पहुंचा था। उसके बाद इसमें हल्की सी गिरावट हमने देखी थी और साथ ही अगर इसके हमने फिफ्टी डी एम ए और टू हंड्रेड डी एम ए को भी हम देखेंगे तो शेयर का प्राइस अपने फिफ्टी डी एम ए और टू हंड्रेड डी एम ए दोनों से ही ऊपर ट्रेड करता हुआ दिखाई देता है। फिफ्टी डी एम ए इसका फिफ्टी एट रुपीज़ के आसपास का, जबकि टू हंड्रेड डी एम ए है फोर्टी सिक्स पॉइंट नाइन टू का, यानी लगभग फोर्टी सेवन रुपीज़ का और करंट प्राइस है इसका सिक्सटी टू पॉइंट थ्री फाइव का।
साथ ही हम देखेंगे कि शेयर के अंदर वॉल्यूम बहुत अच्छी है, तो इसका मतलब है कि इसके अंदर Buying पॉलिसी बहुत ज़्यादा है और धीरे धीरे शेयर बहुत चुपचाप चुपचाप बहुत तेज़ी से आगे की ओर बढ़ता हुआ हमें दिखाई देता है। देखते हैं कंपनी का प्रॉफिट हमें क्या दिखाता है। प्रॉफिट एंड लॉस को हम देखेंगे जो कि कंसोलिडेटेड फिगर हमारे पास करोड़ के अंदर है। वहाँ पर हम देखते हैं कंपनी की रेवेन्यूज़ की क्या पोजीशन है। तो यहाँ पर हम कंपनी के रेवेन्यू को हम देखेंगे तो कंपनी की रेवेन्यूज़ में ज़बरदस्त बढ़ोतरी हमें दिखाई देती है, जहाँ 2021 के अंदर कंपनी की रेवेन्यू थी 11,869 करोड़ की। मार्च 2022 में ये बढ़ के हो गई 13,000 करोड़ की। मार्च 2023 के अंदर इसमें बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट हुआ था और ये हो गई थी 15,899 की और टीटीएम के अंदर है 19,524 की, यानी कि लगातार जो कंपनी रेवेन्यू में बहुत तेज़ी से बढ़ोतरी हमें दिखाई देती है। इसके अलावा कंपनी के हम फाइनेंशियल प्रॉफिट को भी देखेंगे तो हम देख रहे हैं कि जो फाइनेंशियल प्रॉफिट है वो नेगेटिव से बहुत तेज़ी से पॉजिटिव हो गया है। जहां मार्च 2021 और मार्च 2022 में जो प्रॉफिट था वो नेगेटिव था, मार्च 2023 में इसमें एक गजब सी इंप्रूवमेंट आई थी और ये प्लस फाइव एटी फोर और टीटीएम में 1205 करोड़ की इसके अंदर हमें प्रॉफिट दिखाई देता है। पीबीटी जो है, पीबीटी के अंदर भी हमें क्लियरली एक अच्छा खासा इसमें इंप्रूवमेंट आता हुआ दिखाई देता है। और हम देखेंगे कि जो प्रॉफिट बिफोर टैक्स है मार्च 2020 के अंदर जहां प्रॉफिट बिफोर टैक्स था 399 करोड़ का, मार्च 21 के अंदर 571 का, और जब हम देखते हैं मार्च 2023 के अंदर तो 2605 इसके अंदर मल्टी टाइम्स ने इंप्रूवमेंट दिखाया था और टीटीएम है 4003। कंपनी की बैलेंस शीट को भी जरूर देख लेते हैं। तो यहाँ पे हम देखते हैं कंपनी के रिजर्व की क्या पोजीशन है। तो रिजर्व को देखेंगे तो रिजर्व की पोजीशन में हम देखेंगे कंपनी के मार्च 2021, 22 और 23 को कंपैरिजन करेंगे तो मार्च 2021 के अंदर <clears throat> जहाँ पर कंपनी की रेवेन्यू थी 5748 करोड़ की, उसी में इंप्रूवमेंट हुआ है। मार्च 22 के अंदर 7331 करोड़ बन गई थी और मार्च 23 के अंदर इसमें और ये बढ़ करके हो गई 9060 करोड़ का। कंपनी की शेयर होल्डिंग क्या पोजीशन है, शेयर होल्डिंग पैटर्न को हम देखते हैं तो यहाँ देखेंगे कि हमारा promoter F I I, D I S और पब्लिक की क्या पोजीशन है इसके अंदर। तो प्रमोटर जिसमें कि government of India and president of India है, उसमें प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की जो पोजीशन है या होल्डिंग है वो 86.46% है। एफ आई एस का इनके अंदर है 0.45% का, डी आई एस और म्यूचुअल फंड और अदर गवर्नमेंट एजेंसीज या बैंकिंग का इसके अंदर इन्वेस्टमेंट है 4.71% का और जनरल पब्लिक का इसके अंदर है 8.37%। लौटते अपने चार्ट पैटर्न पर तो हम देख रहे हैं कि शेयर का प्राइस जून 23 के अंदर था, बिल्कुल लो पर हम देखेंगे कि लगभग सत्ताईस रुपये का था। यहाँ पर हम देखें कि जून 23 के अंदर जो शेयर का प्राइस था वो था अपने लो के ऊपर ट्वेंटी थ्री रुपीज़ का। उसके बाद शेयर के अंदर बहुत अच्छा ब्रेकआउट आया था और शेयर बहुत तेज़ी से ऊपर भागा था और जून से लेकर के अक्टूबर तक शेयर के अंदर का हम देखेंगे तो इम्प्रूवमेंट तेईस रुपये से बढ़ के फिफ्टी वन रुपीज़ आने की लगभग डबल हो गया था सिर्फ जून से लेकर के अक्टूबर तक। उसके बाद इसमें एक हल्की गिरावट आई थी, लेकिन कभी भी शेयर जो है अपने लोअर लो को ब्रेक नहीं कर रहा है और उसके बाद उसके अंदर हल्की गिरावट आने के बाद वापस वो ऊपर की ओर जाना शुरू करता है और शेयर के अंदर हम देख रहे हैं कि क्लियरली एक अप अप ट्रेंड बना हुआ है।
साथ ही काफ़ी समय से शेयर अपने एक जो सर्टेन लेवल को हम देखेंगे कि उसको ब्रेक नहीं कर रहा है। यहाँ मैं एक रेक्टेंगल ड्रॉ करूँगा और देखेंगे कि शेयर का प्राइस काफ़ी समय से एक सर्टेन लेवल यानी कि 58 और 60 रुपीज़ का जो लो लेवल था उसको किसी भी लेवल को ब्रेक नहीं कर रहा है। हाँ, हम यहाँ देखेंगे कि जो मार्च 24 के अंदर था उसने अपने इस लेवल को ब्रेक किया था, वो 53 पे आया था, लेकिन उसी समय उसने अपने आप को वापस को इम्प्रूव करके वापस अपने प्रीवियस लेवल पर ले आया था और वापस शेयर ने अगेन बढ़ना शुरू कर दिया है और आने वाले समय के अंदर इसमें शेयर में काफ़ी अच्छी हमें इंप्रूवमेंट आती हुई दिखाई देती है। मेरा मानना है कि आने वाले समय में शेयर में बहुत तेज़ से इसमें इंप्रूवमेंट आता हुआ दिखाई देगा और शेयर बहुत तेज़ से बढ़ता हुआ लगभग एटी रुपीज़ तक शॉर्ट टर्म में यानी दो से तीन महीने के अंदर जा सकता है और जैसे ही इस लेवल को ब्रेक करेगा तो शेयर आसानी से फिर हंड्रेड फाइव रुपीज़ के लेवल को ईजिली ब्रेक कर सकता है और वहाँ तक पहुँचने की इसमें पूरी पूरी संभावना दिखाई देती है। साथ ही दोस्तों, किसी भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले आपको उसकी सभी रिस्क एंड रिवॉर्ड को जरूर जान लेना चाहिए, तभी उसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, क्योंकि शेयर मार्केट में काफ़ी उतार चढ़ाव बने रहते हैं और किसी भी शेयर के अंदर बढ़ना और घटना बहुत सारी इंटरनेशनल सिनेरियोज पर भी निर्भर करता है। तो आप किसी भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले सभी तरह के रिस्क एंड रिवॉर्ड्स को जरूर एनालाइज कर लें, उसके बाद ही उसमें इन्वेस्टमेंट कीजिए। यदि आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you for watching.